आमरपाली इन दिनों शोशल मीडिया पे बहुत बुरी तरे से ट्रोल हो रही है ट्रोल होने की वज़े है आप सभी को पता है कि उन्होंने अक्षरा सिंग और पवन सिंग के बारे में जो बयान दिया है उससे सुनने के बाद अक्षरा सिंग के फैन को जादा ही नाराज हो गए है आमरपाली से अभी तो जब से उन्होंने अक्षरा सिंग और पवन सिंग के विवादों पर बयान दिया है तब से उन्हें मीडिया में ट्रोल किया जा रहा है अब आप ये जानना चाहते होंगे कि किन किन बातों पर उनकी सबसे बड़ी बात जो उठी है वो ये उठी है कि अक्षरा सिंग उन्हें कभी नहीं बताती थी कि पवन सिंग और उनके बीच लड़ाई जगडे हुए हैं अगर ऐसी कोई बात उन्हें बाया पता चलती थी तब वो अक्षरा सिंग को फोन करती तो अक्षरा सिंग कहती कि ऐसा कुछ नहीं है मैटर सौट आउट हो गया है या फलाना धीमा का जो भी है यहां आमरपाली ने अपनी बात रखी अब दूसरी बाव जो कि अक्षरा सिंग ने ये कही थी कि पवन सिंग सेट पर लेट आते हैं तो उसे लेकर भी आमरपाली ने ये कहा कि वो मुझ से पहले सेट पर पहुँच जाते थी यानि कि अक्षरा सिंग की ये बात भी एक तरह से जूटी साबित होती है लेकिन ये आमरपाली का कहना है साथ ही जब आमरपाली से पूछा गया कि क्या पवन सिंग उनके साथ कभी बैड बिहेव करते थे तब आमरपाली ने कहा कि अगर मेरे साथ ऐसा कुछ होता तो मैं चुप रहने वालों में से तो हूँ नहीं मैं इसका जवाब जरूर देती मेरे साथ ऐसा बिलकुल नहीं हुआ उन्होंने अपना एक इंसिडेंस में शेयर किया उन्होंने कहा कि हमारे फिल्म शेयर सिंग की शूटिंग के दोरां कुछ लड़के मुझे सेलफी लेते दोरां धकेल रहे थे जिसे देखकर पवन सिंग उन लड़कों पर बेहत बुरी तरह से बिगड़ गये उन्हें डाटा और कहा कि क्या किसी लड़की के साथ ऐसा बिहेव किया जाता है यानि कि आप कह सकते हैं इस पूरे इंटर्वियू में आमरपाली दूबे ने पवन सिंग को लेकर सारी अच्छी बाते कहीं हाँ ये बात भी उन्होंने कहीं न कहीं मेंशन की कि कभी भी अपने उपर अत्याचार सहना गलत बात होती है लेकिन पवन सिंग के साथ उनके रिलेशन बहुत अच्छे है और साथ ही साथ दिनेज लाल यादाव निरहुआ के भी पवन सिंग के साथ रिलेशन बहुत अच्छे है और दिनेसलाल यादव निरहुआ ने भी अपने इंटर्वियू में कोई भी पवन सिंग को लेकर आपती जनक टिपड़ी नहीं की थी यहाँ इस इंटर्वियू में ये लगा कि आमरपाली दूबे अक्षा सिंग की ही बोली बोलेंगी लेकिन यहाँ उन्होंने ये कहा कि पवन सिंग के साथ उनके काम करने के एक्स्पिरियंस बहुत ही बहतरीन है भुच्पूरी जगत की हाट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सबस्क्राइब करना बिल्कुल लब भी